वहीं Kuno National Park में namibia से लाए गए आठ चीतों को लेकर बड़ी जानकारी सामने आई है। namibia से लाए गए चीतों में एक फीमेल चीता प्रेग्नेंट है, पांच मादा और तीन नर चीते कूनो में लाए गए हैं। सब कुछ ठीक रहा तो आने वाले दिनों में चीतों का कुनबा बढ़ जाएगा। इसको लेकर ज्यादा जानकारी दे रहे हैं हमारे सहयोगी नितेंद्र शर्मा।
namibia से लाए गए आठ चीतों को लेकर अब कहीं ना कहीं वन विभाग के सामने चुनौती खड़ी हो गई है। एक फीमेल चीते ने पाँच दिन तक जो उसको बफेलो मीट दिया जा रहा था वो नहीं खाया। उसके बाद एक खरगोश उसके बाड़े में छोड़ा गया जिसका शिकार करके उसने खाया। उसके बाद से उस चीते को कहीं ना कहीं कोई जानवर दिया जा रहा है जिसका शिकार करके वो खाना खा रहा है। इस तरह की और भी चुनौतियां आने वाले दिनों में सामने आएंगी, ऐसा वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट का मानना है। और सही चुनौती तब सामने आएगी जब इन चीतों को जंगल में छोड़ा जाएगा, क्योंकि बाड़े से निकलकर जब ये जंगल में जाएंगे और इनके शावक होंगे तभी ये माना जाएगा कि प्रोजेक्ट सफल हुआ। ऐसे में स्वाभाविक रूप से इनके बिहेवियर में चेंजेस आना और इनको लेकर सरकार की चुनौती बढ़ती जा रही है, जिसे लेकर वन विभाग रोज नई तैयारी कर रहा है। वीडियो सर्वे के साथ नितेंद्र शर्मा।
वहीं इंदौर के नेहरू पार्क में एक बार फिर से छुक छुक ट्रेन शुरू होने वाली है, जिसके बाद एक बार फिर से बच्चे इन ट्रेन में घूमने का आनंद ले सकते हैं। दरअसल 9 साल पहले तकनीकी खामियों की वजह से इसे बंद कर दिया गया था, लेकिन अब जल्द ही इसे शुरू किया जाएगा। आपको बता दें कि स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट के तहत नेहरू पार्क से लगभग 9 करोड़ की लागत से साज सज्जा किया जा रहा है। इसके पहले चरण में बच्चों की ट्रेन के ट्रैक को ठीक किया जा रहा है।
नेहरू पार्क में ट्रेन चलाने संबंधी जो प्रस्ताव है उसकी हम लोगों ने टेंडर्स कर दिए थे, उसमें वेंडर भी आ चुके हैं और बहुत जल्दी उसमें काम भी शुरू हो जाएगा। और ये पीपीपी मोड पर चल, किया जाने वाला काम है, जिसमें जो वेंडर आएंगे वो पूरा खर्च खुद करेंगे, ट्रेन खुद चलाएंगे, ओ एंड एम खुद करेंगे। हम लोग उनको कुछ टिकट लगाने की परमिशन देंगे। टिकट की राशि क्या रहेगी इसका निर्धारण भी हो चुका है।
डिंडोरी जिले के खरगहना गांव के दो मोहल्लों में आज भी भीषण जल संकट के हालात बने हुए हैं। सीएम के जाने के ठीक बाद गुर्राटोला में पाइपलाइन बिछाने का काम शुरू किया गया। वहीं खरगहना के सड़क मोहल्ले में करीब 50 परिवार के लोग हैंडपंप के पानी से अपनी प्यास बुझा रहे हैं। सड़क मोहल्ले में जल जीवन मिशन योजना के तहत कोई काम अब तक शुरू नहीं हो पाया है। हालांकि खरगहना के पांच मोहल्लों में जल जीवन मिशन योजना के तहत करीब 400 परिवारों को पानी तो मिल रहा है, लेकिन नल जल कनेक्शन से ज्यादातर टोटियां गायब हैं, जिसके कारण सैकड़ों लीटर पानी रोजाना व्यर्थ में बह जाता है।
सर ये ग्राम पंचायत खरगहना है। जिसमें ग्राम पंचायत खरगहना में जो है आठ से दस मोहल्ले होते हैं। उसमें दो मोहल्ले ऐसे हैं जहां पे जो है पानी अभी जो है उपलब्ध नहीं है। ठेकेदार इंजीनियर के द्वारा हमको जानकारी ये मिली कि उस गोर्रा मोहल्ला एक और दूसरा फड़ मोहल्ला दो, इसको जो है कारो पानी नल जल योजना से ज्वाइंट करना है। बाकी दो मोहल्ला छोड़ के शेष जो है सात आठ मोहल्ले पे उपलब्ध पानी जो है विधिवत मिल रहा है।
एक गांव में कई टोले होते हैं, तो इस गांव के पांच टोलों को हमने एक टेंडर से कवर किया है, तो उस टेंडर कार्य पूर्ण हो गया, इसलिए उसे पूर्ण कहा गया। और जो दो टोले बचे हैं उन टोलों में हम कारो पानी है पास में, कारो पानी की जो योजना है उससे हम उस टोले को कवर कर रहे हैं क्योंकि वो उससे पास में पड़ता है।